हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Manjil Tak पर। फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं RRB NTPC previous year question paper से सिलेक्टेड puzzles को। ये क्लास बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। प्लीज़ क्लास को लास्ट तक देखना, स्किप बिल्कुल भी मत करना। यदि स्किप किया तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली वीडियोज के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। 17 जनवरी 2017, 4 और 5 अप्रैल 2016 के सभी शिफ्टों के puzzles इस क्लास में हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। आइए देखते हैं। नीचे दी गई सूचना को ध्यान से पढ़िए और उसके अनुसार प्रश्नों के उत्तर दीजिए। छह मित्र अनिल, भरत, राम, दिलीप, कार्ती और विजय प्रत्येक एक दूसरे के सामने एक वृत्त में बैठे हैं। अनिल भरत और दिलीप के बीच में है। अनिल भरत और दिलीप के बीच में है। विजय राम और कार्ती के बीच में है। विजय राम और कार्ती के बीच में है। राम भरत के बाएं से तीसरे पर है। राम भरत के बाएं से तीसरे पर है। राम भरत के बाएं से तीसरे पर है। भरत के बाएं तीसरा, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, यहाँ पे क्या होना है? राम। राम और कार्ती के बीच विजय है। राम यहाँ पे है तो कार्ती यहाँ पे होगा, विजय यहाँ पे होगा। मेरा जो सीटिंग अरेंजमेंट था वो सॉल्व हो चुका है। इस पे आधारित जितने भी क्वेश्चंस थे उसका आंसर अब हम लोग दे सकते हैं। जैसा कि एक क्वेश्चन है, दिलीप और विजय के बीच कौन है? दिलीप और विजय के बीच कौन है? राम। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पजल। अपना नेक्स्ट पजल है P Q R S T और यू भिन्न व्यवसाय अपनाते हैं। उसमें से एक राजनीतिज्ञ, एक नायक, एक बैंक कर्मी, एक भूतपूर्व सैनिक, एक नर्स और एक गृहिणी है। नीचे दिए गए निर्देशों पर विचार कीजिए और उस पर आधारित प्रश्नों का उत्तर दीजिए। आर्य गृहिणी से विवाहित भूतपूर्व सैनिक है। आर्य भूतपूर्व सैनिक है और इसका जो विवाह हुआ है वो गृहिणी से हुआ है। इसका विवाह गृहिणी से हुआ है।
नेक्स्ट, क्यू एक नायक है जिसका भाई टी राजनीतिज्ञ नहीं है, जिसका भाई टी राजनीतिज्ञ नहीं है। यू ना तो बैंक कर्मी है ना ही राजनीतिज्ञ। यू ना तो बैंक कर्मी है ना ही राजनीतिज्ञ। पी आर की पत्नी है, पी जो है वो आर की पत्नी है और आर की पत्नी क्या है? गृहिणी। तो यहाँ पे हो जाएगा गृहिणी। अब देखिएगा, राजनीतिज्ञ ना तो टी है ना ही यू है, तो राजनीतिज्ञ कौन होगा? यस होगा। राजनीतिज्ञ यस होगा। बैंक कर्मी यू नहीं है तो बैंक कर्मी कौन होगा? टी होगा। टी का होगा बैंक कर्मी। अब यहाँ पे कौन सा व्यवसाय बचा है? नर्स। नर्स कौन होगा? यू. यू क्या हो जाएगा? नर्स। इस तरह से ये भी पजल सॉल्व हो चुकी है। इस पे आधारित क्वेश्चंस, कौन राजनीतिज्ञ है? ऑप्शंस हैं यस, यू, टी, आर. तो यहाँ पे राजनीतिज्ञ कौन है? यस। मेरा जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। आइए देखते हैं नेक्स्ट पजल। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। नेक्स्ट है, पाँच दोस्तों का एक गुट बनाया गया, वे उत्तर की ओर रुख करके बैठे हैं। जब भी कोई उत्तर साइड मुख करके बैठेगा तो उसके इस साइड राइट होगा और उसके इस साइड लेफ्ट होगा। जय कतार में अशोक के एकदम दाईं दिशा में बैठा है। जय कतार में अजय के एकदम दाईं ओर बैठा है। जय कतार में अशोक के एकदम दाईं ओर बैठा है। बाला तथा सुभाष के मध्य एकमात्र प्रदेश है। बाला तथा सुभाष के मध्य एकमात्र प्रदेश है। तो इस तरह से भी बैठ सकते हैं, सुभाष, प्रदेश और बाला। दो कंडीशन हो सकती है, सुभाष, प्रदेश और बाला के बैठने की। आगे कह रहे हैं, सुभाष जय तथा प्रदेश के मध्य स्थित है। प्रदेश यहाँ पे है, जय यहाँ पे है, सुभाष यहाँ पे है, तो ये वाली कंडीशन यहाँ पे फिट होगी। क्या हो जाएगा? सुभाष, प्रदेश और बाला। ये जो सिटिंग अरेंजमेंट है, ये करेक्ट है। अब इसके जो आधारित क्वेश्चन है वह निम्न में से कौन से दो व्यक्ति एक दूसरे के अगल बगल खड़े हैं? सुभाष तथा बाला रॉन्ग है। जय तथा सुभाष, जय तथा सुभाष ये राइट आंसर है। मेरा जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, जय तथा सुभाष एक दूसरे के अगल बगल खड़े हैं। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है पांच फल केला, आम, सेब, आलू बुखारा और नारंगी एक ट्रे में रखे हैं। पांच बच्चे फू, मुँह, कू, हु और लू एक एक सेब एक एक फल बेतरतीब उठाते हैं। मुँह न तो केला लेता है ना ही नारंगी। मुँह न तो केला लेता है और ना ही नारंगी। लू को सेब पसंद है, वह उसे उठा लेता है। कू न तो आलू बखूरा लेता है और ना ही केला। कू न तो आलू बखूरा लेता है और ना ही केला। फू सेब लेना चाहता है लेकिन आम ले लेता है। फू क्या लेता है? आम ले लेता है। ठीक, अब देखिएगा ना तो केला यहाँ पे है ना ही यहाँ पे है, तो केला हु के पास होगा। हु क्या लेगा? केला लेगा। ठीक, अब ध्यान से देखिएगा, अगर मुंह नारंगी नहीं ले रहा है तो नारंगी कौन लेगा? कू लेगा। नारंगी कू लेगा। तो आलू बखूरा कौन लेगा? मुंह लेगा। इस तरह से ये पजल जो थी वो सॉल्व हो चुकी है। इस पे आधारित क्वेश्चंस को हम लोग आसानी से कर लेंगे। जैसे क्वेश्चन है केला कौन लेता है? केला कौन लेता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, केला हु लेता है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट पजल। नेक्स्ट है चार विद्यार्थी यस, पी, यू और जी, यस, पी, यू और जी चार भाषाएं बोलते हैं, फ्रेंच, स्पेनिश, जर्मन और अंग्रेजी, तथा चार वाद्य यंत्र बजाते हैं, बांसुरी, वायलिन, गिटार और तबला। एक विद्यार्थी केवल एक ही भाषा बोल सकता है और केवल एक ही वाद्य यंत्र बजा सकता है। You guitar बजाता है, यू क्या बजाता है बाबू? गिटार। लेकिन ना ही जर्मन ना ही फ्रेंच बोल सकता है। ये ना तो जर्मन बोलेगा और ना ही फ्रेंच बोलेगा। जो विद्यार्थी बांसुरी बजाता है, जो विद्यार्थी बांसुरी बजाता है जो विद्यार्थी बांसुरी बजाता है ना स्पेनिश बोलता है और ना ही जर्मन बोलता है। जो बांसुरी बजाता है वो ना तो स्पेनिश बोलता है और ना ही जर्मन बोलता है। नेक्स्ट है, यस तबला बजाता है और जी इंग्लिश बोलता है। यस क्या बजाता है बाबू? तबला। और जी इंग्लिश बोलता है। जी इंग्लिश बोलता है, ठीक। जो विद्यार्थी फ्रेंच बोलता है वह ना ही तबला और ना ही बांसुरी बजाता है। इसका मतलब तबला बजाने वाला ना तो फ्रेंच बोलता है और बांसुरी वाला बजाने वाला भी फ्रेंच नहीं बोलता है। बांसुरी बजाने वाला भी क्या नहीं बोलता है? फ्रेंच नहीं बोलता है, ठीक। डी वाले डी वाले कथन से हमें क्या पता चल रहा है कि जो विद्यार्थी फ्रेंच बोलता है वह ना ही तबला और ना ही बांसुरी बजाता है। इसका मतलब क्या हुआ? जो तबला बजाता है वो भी फ्रेंच नहीं बोलता और जो बांसुरी बजाता है वो भी फ्रेंच नहीं बोलता। तो अगर हम देखें, यहाँ पे भी फ्रेंच नहीं है, यहाँ पे भी फ्रेंच नहीं है, यहाँ इंग्लिश पहले से ही है, ठीक। तो फ्रेंच कहाँ पे होगा? फ्रेंच पी होगा, पी जो है वो फ्रेंच बोलेगा, ठीक। तो बांसुरी कौन बजाएगा? बांसुरी जी बजाएगा, ठीक। बांसुरी कौन बजाएगा? बांसुरी जी बजाएगा, जो इंग्लिश बोलेगा। अब यहाँ पे अगर हम देखें वाद्य यंत्र में कौन सा कौन सा वाद्य यंत्र बच रहा है? वायलिन। तो पी क्या बजाएगा बाबू? वायलिन बजाएगा। पी क्या बजाएगा? वायलिन बजाएगा, ठीक। अब यहाँ ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे ना तो फ्रेंच है ना ही जर्मन है, तो जर्मन यहाँ पे हो जाएगा, तबला जर्मन हो जाएगा। अब जो लैंग्वेज बची वो यहाँ पे हो जाएगी। बची कौन सी है? स्पेनिश। तो यू जो है वो स्पेनिश बोलेगा। इस तरह से मेरा जो पजल है वो यहाँ पे सॉल्व हो चुका है। इस पे आधारित क्वेश्चंस का आंसर हम लोग आसानी से दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे एक क्वेश्चन है, कौन सा विद्यार्थी वायलिन बजाता है? तो वायलिन कौन बजा रहा है? पी। इसका राइट आंसर होगा option number A, P violin बजा रहा है। नेक्स्ट पजल देखते हैं। फ्रेंड्स, अगर क्लास अच्छी लग रही है तो प्लीज़ क्लास को लाइक कीजिएगा और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके क्लास को शेयर कीजिएगा। सात लोग एक दूसरे के सामने एक सर्किल में बेतरतीब बैठे हैं। कितने लोग बैठे हैं? सात लोग।
जे ओ और यम के बीच में बैठा है। जे ओ और यम के बीच में बैठा है। न तो यल और ना ही आई, न तो यल और ना ही आई के के ठीक दाहिने बैठे हैं। ओ ना के ना ही यन के बगल में बैठा है। इसका मतलब ना तो यहाँ पे यन होगा और ना ही यहाँ पे के होगा। ओ के, ओ जो है ना ही के और ना ही यन के बगल में बैठता है। आगे है यन यम के बाएँ से तीसरे स्थान पर बैठा है। यन यम के बाएँ से, यम के बाएँ से तीसरे स्थान पर बैठा है। फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, यहाँ पे कौन बैठा है? यन बैठा है। यल यन के तत्कालीन दाहिने नहीं बैठता है। यल जो है वो यन के तत्कालीन दाहिने नहीं बैठता है। जब कोई चीज़ ये ना बताया हो कि किस साइड व्यक्ति मुंह करके बैठे हैं, इनर साइड या आउटर साइड, तो हम लोग इनर साइड ही मान के सॉल्व करते हैं। ठीक, यल यन के तत्कालीन दाहिने नहीं बैठता है तो यहाँ पे यल नहीं बैठेगा। अब आगे देखिएगा, हमको के को बैठाना है। के कहाँ बैठेगा? के यहाँ पे तो बैठेगा नहीं, और के अगर यहाँ पे बैठ जाता है तो कहा है के के दाहिने यल या आई नहीं बैठना चाहिए, तो यल और आई ही तो बचेंगे। अगर हम के को यहाँ बैठा देंगे तो, तो जाहिर सी बात होगी यहाँ पे यल या आई आएगा ही, इसलिए के यहाँ पे भी नहीं बैठ सकता है। तो के कहाँ पे बैठेगा? के यहाँ पे बैठेगा। इसके दाहिने ना तो यल होगा ना तो आई होगा। ये वाली कंडीशन कंप्लीट हो गई। अब देखिएगा यल और आई बैठा, यल और आई बैठाने के लिए बचे हैं। यल यहाँ पे नहीं होगा तो यहाँ पे आई होगा और यहाँ पे सीधे सीधे यल हो जाएगा। ये मेरी जो सर्कुलर सिटिंग अरेंजमेंट थी या बैठक व्यवस्था थी वो सॉल्व हो चुकी है। इस पे आधारित जितने भी क्वेश्चंस हैं उनके आंसर आप लोग आसानी से दे सकते हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट पजल क्या है। नेक्स्ट है अनिल, बीनू, चिराग, धवन और एल्जा एक पंक्ति में बैठे हैं। चिराग और धवन कभी एक साथ नहीं बैठ सकते हैं। कितने लोग हैं टोटल? पांच लोग। चिराग और धवन कभी भी एक साथ नहीं बैठ सकते हैं। बीनू तीसरे स्थान पर नहीं बैठ सकता है। बीनू तीसरे स्थान पर नहीं बैठ सकता है। बीनू यहाँ पे नहीं होगा। अनिल एल्जा के बाईं बगल में, अनिल एल्जा के बाईं बगल में, तीसरे नंबर पर है। इसका मतलब एल्जा और ए के बीच में, अनिल के बीच में दो लोग बैठे हैं। अनिल एल्जा के बाईं बगल में तीसरे नंबर पर है और चिराग के एकदम दाईं ओर बैठा है। चिराग के एकदम दाईं ओर बैठा है। कौन बैठा है? अनिल। इस तरह से यहाँ पे देखिएगा कितने लोग हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच लोगों की ये बैठक व्यवस्था कंप्लीट हो गई। यही मेरा यहाँ पे जाके सेट हो जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा एल्जा, यहाँ पे दो स्थान खाली होने के बाद अनिल, उसके बाद चिराग। देखिएगा यहाँ पे तो बी बैठ नहीं सकता, तो बीनू कहाँ बैठेगी? यहाँ पे बैठेगी। बचा कौन सा है? डी, डी मतलब धवन। इस तरह से ये जो व्यवस्था है कंप्लीट हो गई। इस पे आधारित क्वेश्चंस के आंसर हम लोग आसानी से दे सकेंगे। क्वेश्चंस है, बीच में कौन है? बीच में कौन है? बीच में कौन है? धवन। तो बाबू इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा option number B Dhawan. Friends, अगर क्लास आप लोगों को अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जितना ज़्यादा हो सकेगा शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों, बाय, टेक केयर।